हालो, हम पिछले दफा डिसकस किये थे कि दो रेजिस्टेंस लगा के कैसे वोल्टेज डिवाइड होता है वो इसको पोटेंचिल डिवाइडर हमारे इंजिनेरिंग लैंगवेज में उसको बोलते हैं और हम देखे थे हैं यहां एक ट्रांजिस्टर लगाने के बाद वो जो हम सोचे थे यहां आधा आधा वोल्टेज होगा 12 वोल्ट से 6 वोल्ट होगा एक्चिल वो हुआ नहीं इसमें हुआ क्या कि यह आया 11.2 वोल्ट और यह आया 0.8 वोल्ट मतलब सेम दोनों को मिलाने से 12 वोल्ट हो जाएगी तो इसके across 0.75 हुआ और यह actually क्या होता है बेस और एमिटर के बीच में 0.6 अगर ज्यादा हुआ तो मतलब यहां से current flow होता है current flow होता है मतलब बाद में हम जाके discuss करेंगे यह एक switch जैसा काम करता है वो तो बाद में बात करेंगे तो आज के topic है यह fixed resistance के जगा हम कुछ variable resistance लगा के देखेंगे क्या होता है Welcome दोस्तो मैं हूँ UC पतनाईट Welcome to my tech channel चलिए आज के topic पर अभी हम क्या किये हैं एक resistance को निकालके यहां एक variable resistance लगा दिये हैं मतलब इसका resistance vary हो सकता है इसको हम जब उपर नीचे करेंगे vary होगा इसको भी हम 10 के लिए हैं और इसको जब हम vary करेंगे अभी देखेंगे यह जब यहां आएगा मतलब यह 0 है यहां से यह resistance का value अभी यहां से 0 है यहां से और यहां तक 0 है इसलिए इसको जब हम on करेंगे तो यहां 0 दिखाता है वो यहां 12 कैसे यहां से आया यह बोल्ट मीटर से आके सीधा यहां पहुंच गया तो यह 12 बोल्ट दिखाता है अब देखते हैं इसको अगर हम vary करते हैं क्या होता है इसको जब हम vary करते हैं यह देखो यह मालो मैं इसको थोड़ा सा उपर 10% लिया यह 0.6 वोल्ट रहा यह 11.4 फिर 12 दोनों मिला के 12 फिर उसको मेरा आगे और कुछ लिया मालों इसको 50% तक में ले लूँगा 39, 40, 51, 52, 42, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 मतलब यहां 3 वोल्ट यह 9 वोल्ट कैसे हो रहा है वो यह हम कैसे हिसाब किया थे मतलब यहां 6 वोल्ट होगा यहां 6 वोल्ट होगा मतलब यहां से अगर यहां तक हम ले ले लेंगे पूरा उपर को ले लेंगे इसको पूरा उपर को ले लेंगे द जो किए बादा नीचे लाते हैं तो होता है क्या है ये तेनके और यहां आधा रहा आधा मतलब 5N करते यह इसकाथ 5 given कर यह 15 के और यहां 5 इसके 3 गुना है मतलब 5 इंटू 3 इस 15 दस और ये 5 इसलिए 15 हो गया तो इसलिए ये 3 से 3 गुना हो गया 9 हो गया तो यह है वो potential divider ऐसे ही काम करता है अगर variable resistance लगा के हम करते हैं और कभी-कभी क्या होता है हम ऐसे भी यूज करते हैं मतलब ये दो point को sort कर देते हैं और center point को और ये point को और देखते हैं क्या होता है यह हम एक value जानपुछ के 9 के उत्री के लिए हैं 12 वोल्ट के इसाब से रखने के लिए ताकि समझने में आपको आसा नहीं होगी तो अभी जब इसको हम operate करते हैं देखते हैं क्या होता है पहले इसको हम पूरा उपर उठा लेते हैं पूरा इसको उपर उठा लिया मतलब क्या हुआ मतलब कि फुल रेजिस्टेंस अभी है क्योंकि ये point ये point दोनों तो same point है मतलब ये point और ये point भी same हो गया मतलब ये रहा 9 के ये रहा 3 के तो क्या voltage होना चाहिए यहां यहा nine world आया यहां तीन ओल्ड आया इसको अगर हम नीचे ले आएंगे क्या होगा बीच में तीन वोल् शेपास करते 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 आके वो 0 हो जाए और वो 12 वोट हो जाए तो यह होता है जब हम इसको ऐसे यूज करते हैं तो दो तिन तरीका रहता है जैसे जब circuit में हमको सुभीदा होता है उसे हिसाब से हम लगाते हैं और कभी-कभी क्या होता है यह जो और वो variable lesson वो actually इसे straight नहीं रहता है आप picture में देखेंगे वो थोड़ा 270 degrees rotary type होता है मतलब इसको अगर हम पूरा इस तरफ जिस तरफ हम इस तरफ ले आएंगे तो यह यहाँ पहुंचा इस तरफ ले आएंगे यहाँ पहुंचेगे अभी देखते हैं voltage अभी क्या होना चाहिए मतलब मैं हम जान पूछके इसको थोड़ा value लिये हैं जो value बजार में नहीं मिलते हैं बढ़ फिर भी आपको समझाने के लिए हम लिए हैं इसको 9 के लिए हैं इसको 1 के लिए हैं इसको 2 के लिए हैं मतलब 9, 10, 12 मतलब voltage उसी हिसाब से होगा मतलब यहाँ से यहाँ 9 volt और यहाँ से यहाँ 1 volt 10 volt और यहाँ से यहाँ 2 volt तो वैसे हिसाब से होगा तो क्या करते हैं अभी जब हम इसको operate करते हैं हम क्या मिलता है ठीक है वैसे 2 volt यहां मिला और 10 volt क्योंकि 9 और यहां 1 volt मिल गया तो 10 volt हुआ इसको मतलब इसका lowest हम 2 से नीचे जा नहीं पाएंगे क्योंकि इसके नीचे यह resistance है इसको अभी अगर हम बढ़ाते हैं क्या होगा इसका maximum कितना होगा maximum कितना होता है maximum इसका 3 volt होगा क्योंकि यह रहा 2 volt और यह रहा 1 volt तो maximum 3 volt मतलब इसका हम 2 से 3 volt तक vary कर सकते हैं यह point पे 2 से 3 volt तक vary कर सकते हैं उससे ना उपर जा पाएंगे या नीचे आपाएंगे तो इसमें फाइदा क्या हुआ दो से तीन वोल्ट मतलब एक ही वोल्ट मतलब इसके बीच में कितना होता है यह रहा कुछ 2.48 या 2.5 इसको मैं बीच में रखंगो 2.5 वोल्ट तो सुभिदा क्या होता है यह 270 डिग्री का जो रोटरी रहता है उसको सिरिफ एक वोल्टेज में हम चेंज कर सकते हैं मतलब 2 से एक वोल्टेज आड़ होके 3 हो सकता है या नहीं तो 0 होके 2 हो सकता है तो यह रहा जो हम ऐसे बाले पोटेंशल डिवाइडर कभी कभी यूज करते हैं और और एक कंडिशन देखते हैं हम क्या किया है एक ट्रांजिस्टर लगाया है और ट्रांजिस्टर को हमेशा बेस में एक रेजिचन सीरीज लगाना जो रुजी है क्योंकि अगर बाइचांस को से एक्स्टर वोल्टेज आने से खराब हो जाते हैं तो इसलिए एक सीरीज रेजिचन लगाया एक लोड लगाया मतलब एक बल्ब लगाया और उसके आगरस में हर एक जगा वोल्ट मिंटर लगाके देखेंगे वो होता क्या है जिसको जब हम ओन करते हैं जब इसको हम ओन किये हम पता था कितना व्ल्ट होता दो वोल्ट होता इसको ये लोट हो गया इसलिए अइसलिए दोbol्ट से वो कम हो गया 1.27 हुआ पतलब इसको 1.31 1.3 3 और 10.7 ये 12 hey ये हो ये 12 prol और इसका आट क्या होती टांजिस्ट में बात करेंगे जैसे बोला था तॉर टाइस्टोर एक स्वीच जैसा है विश्वीच मतलब इसके बेस में यहां करेंट जाने से यहां करेंट यहां से जाकर आपको दिखाने के लिए हम देखें अगर इसको हम थोड़ा इधर करेंगे और अभी अभी भी जो ना खोड़ा ब्राइटर ब्राइटर होता जाजाा है खोड़ा ब्राइटर हो जाता है विद्राओ 10 जा वूल्ट हो गया पहले कुछ कम बोल्ट है तो इसका वोल्टेज भी वैसे 8 प्लास 4 के आसब पास हुआ है वो भी 12 वोल्ट है जा रहा है लैंब थोला ब्राइटर हो जाता है यह 8 वोल्ट हो गया पहले कुछ कम बोलता तो इसका वोल्टेज भी वैसे 8 प्लस 4 के आसपास हुआ है वो भी 12 वोल्ट है तो कभी भी देखो 12 वोल्ट ही रहता है वो सोब तो theoretical है जब हम actual practice में देखेंगे कुछ फरक रहेगा पर अभी खाली simple समझाने के लिए आपको यह काफी है